एक तरफ जहां नेटों की लिध्वानिया की बैठक में युक्रेन को मॉडरन और लंबी रेंज वाले हतियार सप्लाई करने का वादा किया गया वहीं दूसरी तरफ नेटों की इस एलान से रूस के राश्पती व्लादमेर भड़के हुए है पहले तो रूस ने इस एलान से परमानु युद की आशंका और बढ़ाने की बात कही थी लेकिन अब पुतिन ने कहा है कि युक्रेन की धर्ती पर जो विदेशी टैंक हैं रूसी से ना उन्हें सबसे पहले अपना निशाना बनाएगी पुतिन ने यहां तक कह दिया कि युक्रेन को पश्वी देशों के हतियार सप्लाई करने से युद की दशा और दिशा नहीं बतलेगी बस युद लंबा ही खिचेगा इसके अलावा रूस की जनता को संबोधित करते हुए पुतिन ने कहा कि युक्रेन की नेटो की सदस्यता रूस की सुरक्षा के लिए खत्रा पैदा करेगी जबकि पस्चिम के हतियार सप्लाई करने से वैश्विक तनाव और बढ़ेगा जो लंबा चलेगा आपको बता दे कि नेटो की बैठक में फ्रांस ने युक्रेन को लंबी रेंज वाली क्रूज मिसाइल देने का फैसला किया है और फ्रांस के इस फैसले पर पुतिन ने कहा कि इस से नुकसान तो होगा ही लेकिन उनके इस्तेमाल से युद्ध के मैदान में कुछ गंभीर नहीं होगा आपको बता दे कि फ्रांस जिन मिसाइलों को युक्रेन को देने जा रहा है उनकी रेंज 200 किलोमीटर तक है फ्रांस के अलावा ब्रिटेन ने युक्रेन को चैलेंजर 2S बक्तर बंद टैंक देने का वादा किया है युद्ध में ये टैंक काफी एहम साबित हो सकते है चैलेंजर 2S की अधिक्तम रफ्तार 40 किलोमीटर प्रती घंटा क्रॉस कंट्री है जबकि सड़क पर इनकी रफ्तार 69 किलोमीटर प्रती घंटा है इसकी रेंज 200 किलोमीटर से 4500 किलोमीटर तक है आपको बता दे कि पुतिन का ये एलान अमेरिकी राश्पती जो बाइडन के उस बयान के बाद आया है जिसमें बाइडन ने कहा है कि रूस पहले ही उक्रेन से युद्ध में हार चुका है और उम्मिद जताई जा रही है कि युक्रेन के जवाबी कारवाई हाला कि जो थोड़ी धीमी जरूर है लेकिन रूस को बाचीत की मेज पर ले आएगी खर ले जर ले फिरूशन की मेरर जाई है